Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं rajasthan gk के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर लेना, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कर लेना। आज का जो पहला क्वेश्चन है, नथमल और सलीम सिंह की हवेली कहाँ पर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है जैसलमेर में। नथमल और सलीम सिंह की हवेली है वो जैसलमेर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, अंबर आमेर पैलेस राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो वो है जयपुर में। आमेर पैलेस आपको पता होगा, आमेर जयपुर में है, तो आमेर पैलेस है वो भी जयपुर में ही होगा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा 3 नंबर ऑप्शन जयपुर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा डूंगरपुर के एक थम्बिया महल को चारों ओर से घेरने वाले 4 महलों में से एक नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है हुकुम निवास। 3 नंबर ऑप्शन इसका सही होगा, हुकुम निवास। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में पर्यटकों का एक प्रमुख आकर्षण पोदार की हवेली जो कहाँ पर स्थित है? तो वो है नवलगढ़ में। नवलगढ़ झुंझुनू में एक पोदारों की हवेली है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा 4 नंबर ऑप्शन नवलगढ़। अगला क्वेश्चन है, सहेलियों की बाड़ी राजस्थान के किस शहर में स्थित है? तो सहेलियों की बाड़ी उदयपुर शहर में स्थित है। 1 नंबर ऑप्शन इसका सही होगा, सहेलियों की बाड़ी उदयपुर में। अगला क्वेश्चन है, हमें गलत युग्म की पहचान करनी है। तो इसका गलत जो ऑप्शन है वो ये है, मंदाकिनी बावड़ी अजमेर में नहीं है। बाकी रानी जी की बावड़ी बूंदी में है, हर्षनाथ की बावड़ी सीकर में है, चांद बावड़ी दौसा में है। अगला क्वेश्चन है, चोखेलाव महल राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है जोधपुर दुर्ग में। 3 नंबर ऑप्शन सही होगा, चोखेलाव महल जोधपुर दुर्ग में। अगला क्वेश्चन है, आभानेरी के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन या विकल्प सही है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो होगा 2 नंबर ऑप्शन ए और बी। यहाँ निर्मित हर्षमाता मंदिर प्रतिहारों के समंत चौहानों ने बनवाया था और यहाँ की चांद बावड़ी विश्व प्रसिद्ध है। अगला जो क्वेश्चन है वो है, राजस्थान का वह कौन सा बावड़ियों का शहर भी कहा जाता है? कौन सा शहर ऐसा है राजस्थान का जो बावड़ियों का शहर कहा जाता है? तो बूंदी शहर है वो बावड़ियों का शहर कहलाता है। 1 नंबर ऑप्शन इसका सही होगा, बूंदी। अगला क्वेश्चन है, पटवों की हवेली का निर्माण किसने करवाया था? तो इसका करेक्ट आंसर है गुमान चंद ने। 4 नंबर ऑप्शन सही होगा, गुमान चंद, जिसने पटवों की हवेली का निर्माण करवाया था। अगला क्वेश्चन है, डूंगरपुर के निकट नौलखा बावड़ी किसने बनवाई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है प्रेमल देवी ने। 2 नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने 84 खंभों की छतरी का निर्माण करवाया था? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें 2 ऑप्शन है। देखिए व्याख्या में देखिए कि राजा अनिरुद्ध सिंह ने 84 खंभों की छतरी का निर्माण दाई पुत्र देवाराम की याद में 1684 में करवाया था। तो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने 84 खंभों की छतरी का निर्माण करवाया था? तो इसका करेक्ट आंसर होगा वो होगा राजा अनिरुद्ध सिंह ने।
तो इसके ऑप्शन है उसमें नहीं है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर आप व्याख्या में देख सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, अगला जो क्वेश्चन है वो है चांद बावड़ी कहाँ पर स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आभानेरी दौसा में चांद बावड़ी स्थित है। तीन नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा राजप्रसाद चित्र पैलेस के नाम से विख्यात है? तो वो है उमेद पैलेस। दो नंबर ऑप्शन सही होगा, चित्र पैलेस उमेद भवन पैलेस में। अगला जो क्वेश्चन है, डुंडलोद किसके लिए प्रसिद्ध है? डुंडलोद है वो हवेलियों एवं परंपरागत सुंदर इमारतों के लिए प्रसिद्ध है डुंडलोद। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस दुर्ग को राजस्थान का वेलोर कहा जाता है? तो वो है भैंसरोडगढ़। तीन नंबर ऑप्शन सही होगा, राजस्थान का बेलोर है वो भैंसरोडगढ़ कहलाता है। बूंदी में चौरासी खंभों की छतरी का निर्माण किसने करवाया था? तो राव अनिरुद्ध ने बूंदी में चौरासी खंभों की छतरी का निर्माण करवाया था। एक नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, विरासत दी है और एक तरफ आपको स्थान दिए हुए हैं, हमें मिलान करना है, सही कूट उत्तर चुनना है हमें, तो वो कौन सा है? गजनेर महल आपको पता होगा कहाँ पर है, बीकानेर में है गजनेर महल। किराड़ू बाड़मेर में है और जग मंदिर है वो उदयपुर में है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दो नंबर ऑप्शन तीन एक दो। अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी या बावड़ी स्थल सम्मिलित है? तो चांद बावड़ी कहाँ पर है? आभानेरी दौसा में। बाकी त्रिमुखी, चुरू में, नौलखा ये नहीं है, तीनों ही ऑप्शन गलत है। एक नंबर ऑप्शन सही होगा चांद बावड़ी आभानेरी। अगला जो क्वेश्चन है, वैसे ही विरासत और स्थान दिए गए, हमें मिलान करना है। तो हमें मिलान करना है, जल महल है वो कहाँ पर है? जयपुर में। जय से जल महल और जय से जयपुर। फिर एक थंबा महल है वो कहाँ पर है? जोधपुर में। एक थम्बिया महल है वो डूंगरपुर में है और जूनागढ़ किला है वो बीकानेर में है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दो नंबर तीन एक दो। अगला क्वेश्चन है, चौरासी खंभों की छतरी कहाँ पर स्थित है? तो बूंदी में स्थित है चौरासी खंभों की छतरी। चौरासी खंभों की छतरी का निर्माण सन सोलह सौ तिरासी में तत्कालीन राव राजा अनिरुद्ध सिंह ने करवाया था और यह छतरी दो मंजिला है तथा चौरासी खंभों पर टिकी हुई है, इसलिए इसे चौरासी खंभों की छतरी कहा जाता है। बूंदी में स्थित रानी जी की बावड़ी का निर्माण किसने करवाया था? तो रानी नाथावती ने बूंदी में रानी जी की बावड़ी का निर्माण करवाया था, इसलिए दो नंबर ऑप्शन का सही होगा। सहेलियों की बाड़ी के निर्माणकर्ता कौन थे? तो संग्राम सिंह सेकंड थे जिसने सहेलियों की बाड़ी का निर्माण कराया था। सहेलियों की बाड़ी उदयपुर में है और इसका निर्माण अठारहवीं सदी में संग्राम सिंह ने करवाया था। अगला क्वेश्चन है सुमेलित करने वाला। एक तरफ शहर दिए हैं, एक तरफ छतरी दी है, हमें मिलान करना है। तो इसका मिलान देखिए, जय जयपुर में कौन सी छतरी है? तो जयपुर में है केटोर।
जोधपुर में, जोधपुर में है दोस्तों जसवंत थड़ा। ओके, जोधपुर में जसवंत थड़ा है। और कोटा में कौन सी छतरी है? तो इसका करेक्ट आंसर है छत्रविलास। और जैसलमेर में बड़ा बाग छतरियां हैं ही, तो इसका करेक्ट आंसर है तीन नंबर ऑप्शन। अगला जो क्वेश्चन है, राम स्नेही संप्रदाय की शाहपुरा शाखा के संस्थापक कौन थे? तो रामचरण जी थे। एक नंबर ऑप्शन सही होगा, राम स्नेही संप्रदाय की शाहपुरा शाखा के संस्थापक रामचरण जी थे। इसकी व्याख्या में देखिए, इस संप्रदाय की प्रधान पीठ शाहपुरा भीलवाड़ा में है। अन्य पीठें रेण, दरियावजी, सिंहथल, हरिराम दास जी, खेड़ापा और रामदास जी। अगला जो क्वेश्चन है, मूसी रानी की छतरी कहाँ पर स्थित है? तो अलवर में स्थित है। दो नंबर ऑप्शन इसका सही होगा, मूसी रानी की छतरी अलवर में है। अगला जो क्वेश्चन है, महल दिए हैं और एक तरफ स्थान दिए, हमें देखना है इसमें सुमेलित नहीं है, ऐसा कौन सा है जो सुमेलित सही नहीं है? तो इसका बादल महल जैसलमेर में, बादल विलास जैसलमेर में है, लालगढ़ महल बीकानेर में है, जूना महल डूंगरपुर में है और जूनागढ़ है वो बीकानेर में है, लेकिन जूना महल है वो डूंगरपुर में है, फूल सागर महल उदयपुर में नहीं है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चार नंबर ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, हर्षद माता मंदिर चांद बावड़ी किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है दौसा में। चांद बावड़ी बांदीकुई दौसा कस्बे से पाँच किमी दूर आभानेरी में स्थित है। इस प्राचीन और विशाल बावड़ी का निर्माण चंद्र चांद नामक निकुंभ राजा ने आठवीं सदी में करवाया था और चांद बावड़ी का शिल्प देखते ही बनता, शिल्प देखते ही बनता है। इसमें उतरने के लिए तीन ओर से कलात्मक सीढ़ियां बनाई गई हैं। अगला क्वेश्चन है, आभानेरी बावड़ी की अवस्थिति निम्न में से किस जिले में है? तो दौसा में, आभानेरी दौसा में है। राजस्थान का प्रथम विजय स्तंभ कहाँ पर है? बयाना दुर्ग भरतपुर में राजस्थान का प्रथम विजय स्तंभ है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा राजप्रसाद छित्र पैलेस के नाम से विख्यात है? तो वो है उमेद भवन पैलेस जोधपुर में। उमेद पैलेस की नींव महाराजा उमेद सिंह ने 18 नवंबर 1928 को रखी थी और यह 1940 में बनकर तैयार हुआ था। चित्र पैलेस पत्थर से निर्मित होने के कारण इसे चित्र पैलेस भी बोला जाता है। उमेद पैलेस को चित्र पैलेस भी बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा महल रणथंभौर में अवस्थित है? तो वो है जोगी महल। जोगी महल रणथंभौर में है। अपने भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध झाला हवेली कहाँ पर स्थित है? तो कोटा में, जो अपने भित्ति चित्रों के लिए फेमस है। अगला क्वेश्चन है, नौ मंजिला बावड़ी कहाँ पर है? इसका निर्माण कौन कराता है? तो नीमराना में टोडरमल ने इसका निर्माण करवाया था नौ मंजिला बावड़ी का। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में स्कल स्कल्पचर पार्क निम्न से किस पैलेस में स्थित है? तो माधवेंद्र पैलेस में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, चोखेलाव महल राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो किस किले में स्थित है? तो वो है जोधपुर में चोखेलाव महल जोधपुर किले में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, हवा महल जयपुर के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है हमें, तो सही और गलत कौन सा है? हवा महल आठ मंजिला संरचना, आठ मंजिली संरचना है, यह गलत है। हवा महल है वो आठ मंजिला नहीं है, सिर्फ पांच मंजिला है। हवा महल सवाई प्रताप सिंह द्वितीय के द्वारा बनाया गया था, यह सही है। हवा महल में नौ सौ तिरपन झरोखे जटिल डिजाइनों से सजाई गई खिड़कियां, ये भी सही है। हवा महल में पांच ही मंजिल हैं, नौ मंजिल नहीं है। अगला जो क्वेश्चन है, उस स्मारक का नाम बताइए जिसे ग्यारह सौ अठानवे ईस्वी में सुल्तान गोरी ने एक मस्जिद में परिवर्तन किया था। तो संस्कृत पाठशाला थी अजमेर के अंदर, उसका नाम है चेंजिंग कर दिया था सुल्तान गोरी ने, मस्जिद बना बना दी थी संस्कृत पाठशाला की जगह। अगला जो क्वेश्चन है, विजय स्तंभ के संबंध में सही कथन कौन सा है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो तीनों ही ऑप्शन है, चार ऑप्शन दिए, चारों कथन है वो सही है। ये चित्तौड़गढ़ में स्थित है और इसे महाराणा कुंभा ने इसका निर्माण मालवा गुजरात के सुल्तान को हराने के उपलक्ष्य में करवाया था और ये नौ मंजिला है। इस स्तंभ के निर्माण में सूत्रधार जेता का विशेष योगदान था। अगला क्वेश्चन है, किराड़ू का सोमेश्वर मंदिर और आभानेरी का हर्ष मंदिर कौन सी स्थापत्य शैली में बने हुए हैं? तो गुर्जर प्रतिहार शैली में बने हैं किराड़ू का सोमेश्वर मंदिर, आभानेरी का हर्षद मंदिर। इंपॉर्टेंट है। इसकी व्याख्या देखिए, राजस्थान में आठवीं शताब्दी में जिस क्षेत्रीय शैली का विकास हुआ उसे गुर्जर प्रतिहार और महामारू शैली कहा गया है। इस शैली में निर्मित प्रमुख मंदिर गोठ मांगलोद नागौर में दद्दी माता मंदिर, आभानेरी दौसा में हर्षद माता, भवानीपुर निकट नकटी माता, आठ सौ पचहत्तर ईस्वी में सीकर का हर्षनाथ मंदिर और चित्तौड़गढ़ दुर्ग में कालिका माता मंदिर, उदयपुर में जगत का अंबिका मंदिर और ओसिया के मंदिर प्रमुख है। अगला जो क्वेश्चन है, मंदिर स्थापत्य की भूमिज शैली की स्थापत्य शैली की उपशैली है तो नागर शैली की। व्याख्यान देखें तो नागर शैली में मंदिर ऊंचे चबूतरे पर आधार से शिखर तक चौफला या वर्गाकार होते हैं। अगला क्वेश्चन है, चौरासी खंबा छतरी के बारे में कौन सा कथन असत्य है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो एक नंबर ही है। इस छतरी का निर्माण राव विष्णु सिंह के काल में राव देवा द्वारा कराया गया था, यह गलत है। इस छतरी का निर्माण राव अनिरुद्ध सिंह के काल में देवा द्वारा कराया गया था। और एक है, यह छतरी बूंदी के पास देवपुरा गांव में स्थित है। ये दोनों ऑप्शन सही है। एक और है, इसका निर्माण सोलह सौ तिरासी में सोलह सौ पचानवे के मध्य कराया गया था, यह भी सही है। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध स्मारक सुनहरी कोठी कहाँ पर स्थित है? तो टोंक में है सुनहरी कोठी। सुनहरी कोठी का निर्माण नवाब मोहम्मद इब्राहिम अली ने करवाया था। अगला क्वेश्चन हमें पहचाना है सत्य और असत्य के बारे में। तो मुंशी महाराणा की छतरी अलवर में है, सत्य है। गोपाल सिंह की छतरी करौली में है, यह भी सत्य है। गोपाल पाल पोद्दारों की छतरी है वो रामगढ़ में है, सत्य है। रामगोपाल पालीवाल की छतरी बीकानेर में, ये गलत है। अगला जो क्वेश्चन है, वीरों के स्मारक स्तंभ कहाँ पर स्थित है? तो बड़ूचला में वीरों के स्मारक स्तंभ बड़ूचला में स्थित है। अगला जो क्वेश्चन है, मुगल, यूरोपीय एवं राजपूत स्थापत्य कला का अद्भुत समन्वय और मेहमानबाजी के लिए मुबारक महल कहाँ पर स्थित है? तो जयपुर में। जयपुर के सिटी पैलेस में स्थित मुबारक महल का निर्माण सवाई माधो सिंह ने अतिथियों के ठहरने के लिए करवाया था। ध्यान रहे, मुबारक महल टोंक में स्थित है और ऊंट की कुर्बानी कारण चर्चा में रहा है। मुबारक महल वर्तमान में टोंक के महल में ऊंटों की कुर्बानी बंद कर दी गई है। अनेक खिड़कियों और झरोखों से सुसज्जित खेतड़ी महल के बहुमंजिले बहु भव्य भवन में लखनऊ की भूल भुलैया और जयपुर के हवा महल झलक देखी जा सकती है। शेखावाटी के इस हवा महल का निर्माण खेतड़ी के महाराजा भूपाल सिंह ने ग्रीष्मकालीन विश्राम स्थल के रूप में कराया था। यह अद्भुत महल कहाँ पर है? तो झुंझुनू में स्थित है। ये क्वेश्चन थर्ड ग्रेड में आया हुआ है। अगला क्वेश्चन है, मेवाड़ नरेश राणा अमर सिंह और राणा कर्ण सिंह की छतरी स्मारक कहाँ अवस्थित है? तो आहड़ उदयपुर में है अमर सिंह और राणा कर्ण सिंह की छतरी। अगला जो क्वेश्चन है, प्रसिद्ध सालिम सिंह की हवेली कहाँ पर है? तो जैसलमेर में है। जैसलमेर के प्रधानमंत्री सालिम सिंह ने इस नौखंडी हवेली का निर्माण करवाया था। इस हवेली को मोती महल भी कहा जाता है। सालिम सिंह की हवेली मोती महल भी कहलाती है। अगला क्वेश्चन है, काठ का रेन बसेरा महल राजस्थान के किस जिले में है? तो झालावाड़ में है काठ का रेन बसेरा। लकड़ी के निर्मित यह महल राजा राजेंद्र सिंह ने 1936 में बनवाया था। यह यह वर्तमान में वो खंडित हो चुका है, लकड़ी का बना था। अगला क्वेश्चन है, राजा मालदेव की छतरी राज्य किस शहर में स्थित है? तो वो है जोधपुर में। अढ़ाई दिन का झोंपड़ा कहाँ पर है? अजमेर में। अढ़ाई दिन का झोंपड़ा अजमेर में स्थित है और अढ़ाई दिन के झोंपड़े का निर्माण मूलतः ग्यारह सौ तिरपन में अजमेर के चौहान बीसल देव ने ग्यारह सौ तिरपन से तिरसठ के मध्य करवाया था। यह एक पहले संस्कृत पाठशाला के रूप में थी और कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा ग्यारह सौ तिरानवे में तुड़वाकर मस्जिद में परिवर्तित कर दिया। इस स्थान पर मुसलमान फकीर पंजाब शाह का उर्स ढाई दिन लगने के कारण यह ढाई दिन का झोंपड़ा कहलाने लगा था। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में जहांगीर के महल कहाँ पर स्थित है? तो पुष्कर में। एक खंबा महल के नाम से प्रसिद्ध प्रहरी मीनार का निर्माण किसने करवाया था? तो महाराजा अजीत सिंह ने करवाया था। अगला जो क्वेश्चन है वो सम्मिलित करने वाला है। उदयपुर है बागौर की हवेली है उदयपुर में, जैसलमेर में नथमल की हवेली है, जैसलमेर में सालिम सिंह की हवेली और फलोदी में लालचंद चड्डा की हवेली स्थित है। ये सारे ऑप्शन है वो सही पहले से ही मिलान किए गए हैं। जालिम सिंह की हवेली कहाँ पर स्थित है? तो वो है कोटा में। कोटा में जालिम सिंह की हवेली स्थित है। पटवों की हवेली जैसलमेर में स्थित है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बार बार देखो, बार बार पूछा गया है ये। पुलिस में, कृषि पर्यवेक्षण में, आरएस में, बीएड में, आरपीएससी में, सभी में आया कि पटुओं की हवेली कहाँ पर है? जैसलमेर में। इसकी व्याख्या इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये क्वेश्चन आ चुका है तो इसकी व्याख्या में देख लीजिए, अलग कुछ बताया है। पटुओं की हवेली का विश्व प्रसिद्ध हवेली पांच हवेलियों का समूह है और जिसे पांच भाइयों ने मिलकर बनाया था। इसका निर्माण 1800 से 1860 के मध्य करवाया गया था। इसके नक नक्का नक्काशीदार स्तंभ, कलात्मक झरोखे और बारीकी कला से युक्त जालियां अत्यधिक आकर्षक है। इसके अतिरिक्त नथमल की हवेली एवं सालिम सिंह की हवेली भी प्रसिद्ध है। इसलिए जैसलमेर की हवेलियां हवेलियों को नगरी व झरोखों की नगरी भी कहा जाता है। जैसलमेर की हवेली है उसको हवेलियों की नगरी और झरोखों की नगरी भी बोलते हैं। लालगढ़ महल कहाँ पर स्थित है? तो बीकानेर में स्थित है लालगढ़ महल। बीकानेर के महाराजा गंगा सिंह ने अपने पिता लाल सिंह की स्मृति में इस महल का निर्माण करवाया था, जो लाल पत्थर से निर्मित है। अगला जो क्वेश्चन है, जसवंत थड़ा कहाँ पर स्थित है? तो जसवंत थड़ा जोधपुर में स्थित है।
अगला जो क्वेश्चन है, इसकी व्याख्या देख लेते हैं। जसवंत थड़ा जोधपुर में यार, जसवंत थड़ा का जोधपुर के शासक जसवंत सिंह के द्वितीय छतरी है, जिसका निर्माण उनके बेटे सरदार सिंह ने अठारह सौ निन्यानवे करवाया था। इसे राजस्थान का ताजमहल कहते हैं। इंपॉर्टेंट ये है कि राजस्थान का ताजमहल कौन सा है, तो वो है जसवंत थड़ा। जसवंत थड़ा ये इंपॉर्टेंट है। दोस्तों क्वेश्चन आपको कैसे लगे कमेंट में जरूर बताएं। अगले क्वेश्चन आपको अगले वीडियो में जरूर मिलेंगे। तो वीडियो अच्छा लगे हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। Thanks for watching. आपका दिन शुभ हो।